इंडिया में popular company की बड़े इंजन वाली कारे कौन सी हैं तो आज मैं आपको बताओंगा किया की कौन सी है MG की कौन सी, Toyota की कौन सी, Maruti की कौन सी, Tata की कौन सी, Hyundai की कौन सी एक कार बताओंगा जो अपनी सभी गाड़ियों में सबसे बड़ा इंजन इस कार में है टॉप लिस प्रोवाइडर हमारे इस चैनल को सबस्क्राइब करें नए नए वीडियो देखने के लिए किया, किया company की जो इंडिया में बड़े इंजन वाली काड़ी है वो किया कर्निवल है कर्निवल 7-8 9-0 MUV गाड़ी है इसमें स्रिफ डिजल इंजन मिलता है और वो ही इंजन बड़ा है इसमें 2199 यान 219 में CC का डिजल इंजन मिलता है जिसकी पावर है 198 BHP की और 440 NM का टॉर्क है जी हाँ और गाड़ी का माईड़ी देफ 14 KMPL का सिर्फ ओटोमेटिक ट्रांस्पिशन में गाड़ी की जो एक्शोरूम कीमत है 24,25,000 में हजार से शुरू होती है MG MG कंपनी के इंडिया में जो बड़े इंजन वाली गाड़ी है वो MG क्लस्टर है कलस्टर 6 और 7 सेटर SUV काड़ी है और डिजल इंजन में मिलती है इसमें दो डिजल इंजनों का ओप्शन मिलता है और दोनों सेम सीजी के हैं लेकिन एक ट्विंटर वो डिजल इंजन है मैं आपको उसी के बारे में बताऊंगा जो कि है 1996 यानि कि 1996 में CC का डिजल इंजन जो कि 218BHP और 480NM का टॉर्क जनरेट करता है और काड़ी कामाई ले जाए 12.4 KMPL का और्टमेटिक ट्रांस्मिशन में काड़ी की कीम 34,68,000 से शुरू होती है टोयेटा टोयेटा कमपनी की इंडिया में जो बड़े इंजन वाली गाड़ी है वो टोयेटा फोर्चोनर है Fortuner 7-seater SUV गाड़ी है और ये गाड़ी डिजल और पैट्रोल दोने इंजिनों के ओप्षन में मिलती है और जो बड़ा इंजिन है वो डिजल में मिलता है इसलिए मैं आपको उसी के बारे में बताऊंगा वह है 2755 यानि 2755 सीसी का डिजल इंजिन जो कि 201 यानि 201 बहप और 420 अनम का टॉर्क जनरेट करता है और गाड़ी का माईल ये 10 के अमपियल का इसमें आपको ओटमाटिक और मैनुवल दोनों ट्रांस्मिशन का ओप्षन मिलता है गाड़ी के डिजल इंजिन वाले वैरियंट की कीमत 32,48,000 से शुरू होती है कि यह फॉल्ड फॉल्ड कंपनी की बड़े इंजिन वाली गाड़ी वह एंड़ेवर है एंड़ेवर सेवन सेटर एस्योव गाड़ी है और शरीफ डिजल इंजिन में मिलती है और वह इंजिन बढ़ा है जो कि 1996 दिजल इंजिन है जिसके पावर 170 बहप की और 420 अनम का टॉ होती है रेनो रेनो कंपनी की बड़े इंजिन वाली गाड़ी यह डस्टर दस्टर 5-sytrs वी गाड़ी यह रिफ पैट्रो लिंजन में मिलता है यह लेकिन जो बड़े इंजिन है 414-98cc का पैट्रो लिंजन है जो की 104 यानि 104 BHP और 142 NM का टॉर्क जनरेट करता है और गाड़ी का माईले है 16.42 KMPL का इस गाड़ी में और अटोमेटिक और मैनुवल दोनों ट्रांसमिशन का उप्शन और गाड़ी की एक शोरूम कीमत 9,57,000 से शुरू होती है महिंदरा और डिजल और पैट्रोल दोन इंजनों के उप्शन में लेकिन जो बड़ा इंजन है वो डिजल का है इसलिए में आपको उसी के बारे में बताऊंगा 2184 CC का डिजल इंजन जो की 130 BHP और 300 NM का टॉर्क जनरेट करता है गाड़ी का माईलेज है 15.2 KMPL का गाड़ी में ऑटमेटिक और मैनुवल दोनों ट्रांस्मिशन का ओप्शन और गाड़ी के डिजल वैरियेंट की कीमत 12,30,000 से शुरू होती है रेट टाटा टाटा कमपनी की जो बड़े इंजन वाली गाड़ी वो हैरियर है हैरियर 5-seater SUV गाड़ी है और सिर्फ डिजल इंजन में मिलती है और वो ही इंजन बढ़ा है 1956 CC का डिजल इंजन यहीं इंजन आपको सफारी में मिलता है और 167 BHP को जनरेट करता है 350 NM के टॉर्क के साथ गाड़ी का माईले 17 के MPL का और और अटोमेटिक और मैनवल दोनों ट्रांसमिशन को अप्शन काड़ी कीमत 13,99,000 से शुरू होती है होंडा होंडा कमपनी की जो बड़े इंजन वाली गाड़ी है वो होंडा सिटी है इस सिदान कार है और डिजल और पैटरल दोनों इंजनों के उप्शन में और दोनों इंजन सेम सीजी के मिलते है इसलिए मैं आपको पैटरल इंजन के बारे में बताऊंगा क्योंकि वो ही जादविकता है इस गाड़ी का जो कि 1498cc का पैट्रोल इंजन ने 120BHP और 145NM का टॉर्क जनरेट करता है और गाड़ी का माईलेज 18KMPL का दोनों ट्रांस्मिशन के ओप्शन में ये गाड़ी मिलती है और गाड़ी कीमत 10 लाख निंडिया अनम हजाद से शुरू होती है हुँँँँँँँँँँँँँट लेकिन जो बड़ा इंजन है वो पैट्रोल का है जो कि 1999cc का पैट्रोल इंजन है और 149BHP और 192NM का टॉर्क जनरेट करता है गाड़ी का जो माहिलेज है 14.59K MPL का और और अटमेटिक और मैनवल दोनों ट्रांसमिशन के ओप्शन में ये गाड़ी मिलती है गाड़ी के पैट्रोल इंजन वाले की एक्शोरों कीमत है 17,83,000 से फिरा ये मारती सूजू की इस कमपनी की बड़े इंजन वाली गाड़ी है विटारा ब्रेजा ब्रेजा फाइप सिल्टर SUV गाड़ी है और पैट्रोल इंजन के ओप्शन में मिलती है और वो ही इंजन बड़ा है जो की 1462 CC का पैट्रोल इंजन है ये इंजन आपको सियाज में और S-Cross में भी मिलता है लेकिन ये गाड़ी उससे सस्ती है इसलिए मैंने आपको यही कार बताई है और 103 BHP और 138 NM का टॉर्क जनरेट करती है और गाड़ी का माईलेज 17 KMP का और गाड़ी में ट्रांसमिशन में आटोमेटिक और मैनुवल दोनों का ओप्शन मिलता है और गाड़ी के कीमस 7,49,000 से शुरू होती है तो मैंने आपको 10 कंपणी की 10 वो कारे बताई है जिनका इन्यन अपनी कंपणी के गाड़ी में बढ़ा है आपको इन मेंसे कौन सी कार सबसे बहत्री ने अच्छी लगती है मैं कमेंड बोक्स में इस गाड़ी का नाम बताई है